नमस्कार साथियों, आप लोग देख रहे हैं VIP News Today में कि सिद्धार्थ एक बार फिर आप लोगों से रूबरू हुआ हूं, आपके सामने हूं और एक नई खबर लेकर के आज हम आपके बीच में मौजूद हैं। आज हम बात करेंगे डॉक्टर संजय निषाद, जो Uttar Pradesh में फ़िलहाल भाजपा सरकार के मंत्री हैं। उन्होंने एक बहुत बड़ी बात कही है और उस बात को लेकर के सपा-बसपा और जो अन्य भूतकाल की Uttar Pradesh की सरकारें रही हैं उनके ऊपर जोरदार हमला किया है और हमला करते हुए उन्होंने क्या कहा ये उसी पर हम एक नज़र डालते हैं। उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, ये डॉक्टर संजय निषाद वही डॉक्टर संजय निषाद हैं जिन्होंने निषाद समाज के आरक्षण के आरक्षण को लेकर के आंदोलन करना शुरू किया और आज आरक्षण के आरक्षण को लेकर के कोई आंदोलन उनका दिखाई नहीं दे रहा है और आरक्षण के नाम पर आज मंत्री पद के अपनी राजनीति की रोटियां सेकने के लिए तैयार हैं पूर्ण रूप से। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि मंत्री संजय निषाद ने सपा और बसपा पर जोरदार हमला किया है और कहा कि पहले की जो सरकारें रही हैं सिर्फ और सिर्फ अपना विकास करने का काम किया, लोगों का विकास नहीं किया। तो बाकी तो आप लोग जानते ही हैं कि ये जो बातें ये कह रहे हैं वो कहाँ तक सही है और पहले की सरकारों ने कितना काम किया या नहीं किया ये आप लोग भी भली भांति जानते हैं। और भाजपा सरकार वर्तमान में कितना कार्य लोगों के लिए, जनता के लिए, देश के लिए कर रही है। यूपी सरकार में मंत्री डॉक्टर संजय निषाद ने सपा-बसपा पर जोरदार हमला करते हुए कहा कि देश और प्रदेश में जो सरकार है वही सबका विकास कर सकती है। यानी वो कह रहे हैं कि प्रदेश में जो भाजपा की सरकार है और देश के अंदर जो भाजपा की सरकार है वही सिर्फ लोगों का विकास कर सकती है, देश के विकास की बात कर सकती है। क्या ये सिर्फ जुमलों की तरह बातें नहीं कर रहे हैं? आप लोगों को क्या लगता है? कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिएगा। Uttar Pradesh के हमीरपुर में निषाद पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और योगी सरकार के मंत्री डॉक्टर संजय निषाद, इस दौरान उन्होंने अपने यहाँ के अधिकारियों के साथ विकास कार्य की समीक्षा करते हुए बैठक में कहा और अपनी पार्टी के कार्यकर्ताओं को भी संबोधित किया इसके साथ साथ। और इस दौरान पत्रकारों से बात करते हुए संजय निषाद ने सपा और बसपा को भी नहीं छोड़ा, जोरदार हमला किया है और कहा कि इन दोनों सरकारों ने सिर्फ अपना विकास किया है, लोगों का विकास नहीं किया है और बीती सरकार ने सिर्फ और सिर्फ अपना ही विकास किया है। डॉक्टर संजय निषाद ने यहाँ डिस्ट्रिक्ट बोर्ड कैंपस में पत्रकारों से बात करते हुए विपक्ष पर जोरदार हमला करते हुए उन्होंने कहा कि सारे काम हताश ज्यादा हो गए हैं, 20 साल से जनता इनके साथ थी, लेकिन 20 साल में विपक्षियों ने जनता को स्नेह और प्यार नहीं दिया है, ना लोगों के विकास की बातें की हैं, जनता की समस्याओं का समाधान नहीं किया। हाथी ने भेदभाव करते हुए हाथी का बटन दबवाया था और चंगू मंगू को हाकिम बनाने की बात करते हुए सरकार ने देश की जनता के साथ भेदभाव किया है, चाहे वो बसपा रही हो चाहे वो समाजवादी पार्टी रही हो।
फिलहाल कानपुर और प्रयागराज में हुए बवाल को लेकर भी संजय निषाद ने विपक्ष पर ठीकरा फोड़ा और कहा कि सच्चर कमेटी की रिपोर्ट कहती है कि मुसलमानों की दशा खराब है, लेकिन खाद्यान्न योजना का लाभ कौन ले रहा है, आरोग्य गोल्डन कार्ड का फायदा किसको मिल रहा है, घर किसे मिल रहा है, अनाज किसे मिल रहा है। यह सब चीजें विपक्ष को दिखाई नहीं देती कि बिना भेदभाव के योगी और मोदी की सरकार लोगों को और देश को और जनता को योजनाओं का लाभ दे रही है, जबकि सबसे ज्यादा भेदभाव पिछली सरकारों ने किया है। तो ये बहुत ही घोर निंदा आ, करने का कार्य ये डॉक्टर संजय निषाद जी ने जो है भूतकाल की सरकारों पर, Uttar Pradesh या भारत की जो सरकारें रही हैं उनके ऊपर लगाया हो और कहा है कि इन सरकारों ने भारत के विकास में कोई योगदान नहीं किया और भारत की जनता का भी कोई विकास नहीं हुआ है। सिर्फ और सिर्फ योगी मोदी की ही सरकार है जो सबका साथ और सबका विकास करती है। तो ये बातें कहाँ तक सही हैं, आप लोग हमें कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिएगा और साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से वो सारी वीडियो आप लोगों को मिलती है जो आप लोग देखना चाहते हैं, जो फैक्ट होती हैं। तो इन्हीं शब्दों के साथ अगली फिर वीडियो में हम हम लोग आप लोगों से मिलेंगे। तब तक के लिए जो है नमस्कार, खुश रहिए, मस्त रहिए और देखते रहिए VIP news today. नमस्कार साथियों, एक बहुत महत्वपूर्ण जानकारी आप लोगों को देने के लिए आया हूं। लखनऊ के अंदर मात्र छह सौ रुपये से बारह सौ रुपये स्क्वायर फीट के बहुत सस्ते प्लॉट और जिस रेंज में आप लोग चाहें और जितने क्षेत्रफल के आप लोग चाहे, चाहे 600 स्क्वायर फीट हो, 800 हो, 1000 हो, बहुत सस्ते दामों में लखनऊ के अंदर आप लोगों को मिल रहे हैं। जल्दी से अपना फ़ोन उठाइए और इस नंबर पे फ़ोन करिए जो डिस्प्ले हो रहा है, कहीं ये मौका आप लोगों के हाथ से छूट ना जाए और फिर आ, मौका अगर एक बार आप लोगों के हाथ से छूट गया तो बहुत सारी चीज़ें छूट जाएंगी। तो देर मत कीजिए, जल्दी से अपना फ़ोन उठाइए और इस नंबर पर संपर्क कीजिए। धन्यवाद।